नमस्कार, जय हिंद। पूर्व सैनिकों के लिए EKLAVYA MODEL RESIDENTIAL SCHOOL में भर्ती आया है और यह ministry of tribal affairs government of India के अंदर आता है, यानी एक सरकारी भर्ती है। पूर्व सैनिकों के लिए बहुत ही बढ़िया ऑफर इसमें आया है और एक्स सर्विसमैन इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशंस फिल कर सकते हैं इसमें, और इसका जो लास्ट डेट है वो है 18 अगस्त 2023। 18 अगस्त से पहले इसको ऑनलाइन एप्लीकेशंस फिल करना है। इसमें बहुत सारे वैकेंसीज आए हैं पूर्व सैनिकों के लिए, तो चलिए एक एक करके हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला इसमें जो vacancy है हॉस्टल वार्डन का है। इसके लिए देखिए टोटल जो vacancy है 6329 है। इसमें EMRS TGT के लिए vacancy है और hostel warden, hostel, hostel warden के लिए भी है। ये यानी कॉम्बाइंड इसका दोनों vacancy मिला के 6329 है। सैलरी इसमें बहुत बढ़िया है और इसका सैलरी आप देख सकते हैं, सैलरी भी अट्रैक्टिव सैलरी है। एक्स सर्विसमैन के लिए कोई भी इसके लिए आवेदन शुल्क नहीं है और एज रिलैक्सेशन भी है as per, as per government norms. अब यहाँ देखिए दोनों वैकेंसीज को मिला के इतना है, बट जो हॉस्टल वार्डन का vacancy है वो है 669। अब इसमें एक्स सर्विसमैन के लिए कितना vacancy है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ देखिए एक्स सर्विसमैन मेल के लिए 33 है और फीमेल के लिए भी 33 है, यानी टोटल मिला के जो एक्स सर्विसमैन का हॉस्टल वार्डन के लिए जो vacancy है वो है 66। अब इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। तो हॉस्टल वार्डन के लिए नॉर्मल बैचलर्स डिग्री चाहिए, अगर डिफेंस ग्रेजुएट हैं फिर भी वो सर्टिफिकेट इसके लिए वैलिड है। अब इसका सिलेक्शन प्रोसेस देख लेंगे किस तरह से ये सिलेक्शन प्रोसेस इसका होगा। हॉस्टल वार्डन के लिए जो एग्जाम होगा वो ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चंस होंगे जो कि ऑफलाइन मोड में O M R, O M R sheet पे होगा और ये 120 मार्क्स के होंगे। टाइम इसमें जो रहेगा ड्यूरेशन टाइम वह 2.5 आवर्स का होगा। इसके लिए देखिए क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। General awareness, reasoning ability, knowledge of ICT. ये आईसीटी क्या है? आईसीटी का मतलब होता है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। इसके ऊपर यानी कंप्यूटर का जो बेसिक नॉलेज है, उसके बाद प्रोजेक्टर्स हैं जो जो यूज होते हैं टीचिंग टेक्नोलॉजी में, वो सब इसके बारे में पूछा जाएगा, जनरल चीजें। उसके बाद नॉलेज ऑफ पोस्को। ये पोस्को क्या है? Protection of children from sexual offences act 2012, इसके बारे में एक बेसिक जानकारी होना चाहिए। उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड, इसमें 30 नंबर के 30 क्वेश्चंस होंगे और टोटल मार्क्स इसमें 30 होंगे। इसमें देखिए इसका वेटेज ज़्यादा है क्योंकि आपको एक एडमिनिस्ट्रेटिव रोल में हॉस्टल इंचार्ज का रोल अदा करना होगा। उसके बाद लैंग्वेज में आपका Hindi, English and regional language का जो होगा उसमें 30 नंबर के क्वेश्चन, यानी लैंग्वेज और एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड का वेटेज पूरे क्वेश्चंस में ज़्यादा रहेंगे, उसके ऊपर आप फोकस करें अगर इस जॉब को आपको लेना है तो, इस जॉब को प्राप्त करना चाहते हैं तो। अब इसका लास्ट डेट डिस्कस कर लेते हैं। लास्ट डेट इसका है 18 अगस्त 2023। अब उस लास्ट डेट से पहले आपको इसको आवेदन करना होगा, ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करना होगा।
उसके बाद इसका सैलरी का डिस्कस कर लेते हैं। तो इसमें जो सैलरी होगा वो होगा उनतीस हज़ार दो सौ से ninety two thousand three hundred। अच्छी खासी सैलरी है, लेवल फाइव का इसमें सैलरी है, बहुत बढ़िया सैलरी है। यहाँ आप क्लियर देख सकते हैं, हॉस्टल वार्डन मेल के लिए 33 और फीमेल के लिए 33, टोटल 66 वैकेंसीज हैं EX SERVICEMAN के लिए। उसके बाद इसका जो बाकी जो हम लोग सैलरी भी डिस्कस कर लिए, एग्जाम पैटर्न भी डिस्कस कर लिए, वो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी चेक कर सकते हैं, वहां आपको डिटेल में इसका vacancy डिटेल्स मिल जाएगा। उसके बाद अब जो अगला लेवल है vacancy इसी स्कूल में, वो है लैब अटेंडेंट के लिए vacancy है और जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट का vacancy. इसमें जो यानी ये जो है vacancy जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट, ये क्लरिकल लेवल का vacancy है। इसमें टोटल vacancy है 75। ऑल इंडिया से एक सर्विसमैन इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, ऑनलाइन इसके लिए आवेदन हो रहा है। लैब अटेंडेंट के लिए भी टोटल पोस्ट है 37। टोटल इसमें जो vacancy है नॉन टीचिंग स्टाफ का, इसमें टोटल 112 vacancy है। ऑल इंडिया से purv sainik इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अब इसके लिए देखते हैं क्या क्या क्लर्क के लिए क्या चाहिए। क्लर्क के लिए देखिए ट्वेल्थ पास चाहिए विथ टाइपिंग का नॉलेज यानी क्लरिकल नॉलेज होना चाहिए। उसके बाद लैब अटेंडेंट के लिए, लैब अटेंडेंट के लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वह tenth pass with diploma in laboratory technology, अगर ये नहीं है तो ट्वेल्थ विथ साइंस होना अनिवार्य है। अब इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, किस तरह से सिलेक्शन होगा वो देख लीजिए। तो सिलेक्शन में जो भी इसका ऑफलाइन मोड में इसका भी सिलेक्शन होगा, ऑफलाइन मोड में यानी ऑन पेपर आपका एग्जाम होगा, ऑनलाइन नहीं होगा, ऑन पेपर एग्जाम्स होंगे। और इसका क्या पैटर्न है वो आपको पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से आप पैटर्न में चेक कर सकते हैं किस तरह से एग्जाम का पैटर्न होगा, किस तरह से क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें रीजनिंग, जनरल नॉलेज, ये सब क्वेश्चंस रहेंगे। इसके अलावा आप डिटेल्स वहां पे चेक कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका पूरा पैटर्न दिया हुआ है। तो ये पूर्व सैनिकों के लिए एक बेहतरीन vacancy था, जिसमें हॉस्टल वार्डन का, उसके बाद क्लर्क का और लैब अटेंडेंट का इसमें vacancy है। अप्लाई करने कैसे करना है, नोटिफिकेशन लिंक पूरा आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप नोटिफिकेशन को प्रॉपर पढ़ लें, उसके बाद इसके लिए आवेदन करें। अब जो सैलरी है, सैलरी भी इसमें देखिए, क्लर्क के लिए जो सैलरी है 19,900 से 63,200 है। लैब अटेंडेंट का सैलरी थोड़ा कम है, 18,000 से 56,900 के बीच इसमें सैलरी रहेगा। तो ये था इंपॉर्टेंट vacancy जो कि पूर्व सैनिकों के लिए है। ऑल इंडिया से एक सर्विसमैन इनके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ ये जो स्कूल्स हैं ये पूरे ऑल इंडिया बेसिस पे इसको स्टैब्लिश करना है सरकार को। हो सकता है ये आपको अपने स्टेट में भी मिल जाए vacancy, तो ये एक अच्छा मौका है पूर्व सैनिकों के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।